वर्जित अचल परम पदार्थ है, जो एक ज्ञायक भाव निर्मल नित्य निज परमार्थ है, जिसके दर्श वा जानने का नाम दर्शन ज्ञान है। हो नमन उस परमार्थ को जिसमें चरण ही निज आत्मा को जान कर पहचान कर जम कर अभी जो बन गए परमात्मा पर आय में भी वे सभी। वे साध्य हैं, आराध्य हैं, आराधना के सार हैं। हो नमन उन जिन देव को जो भव जलधि के भव चक्र से जो भव्य जन को सदा पार उतारती, जग जाल में एकांत को जो रही सदा नकारती। निज तत्व को पाकर भविक जिसकी उतारें, चक्रमय उपलब्ध नित यह नित्य बोधक भारती। नयचक्र के संचार में जो चतुर हैं प्रतिबोध हैं, भव चक्र के संहार में जो प्रति समय सन्नद्ध हैं। निज आत्मा की साधना में निरत तन मन नगन है, भव्य जन के शरण जिनके चरण उनको कर कर नमन निज भाव को, जिन जिन गुरु जिन वचन को निज भाव निर्मल करन को, जिन वर कथित नयचक्र को निज बुद्धि बल अनुसार प्रस्तुत कर रहा हूँ। विज्ञ जन ध्यान रखना चाहिए यदि हो कहीं कुछ इसका।
व्यवहार नय के संबंध में जो अनेक तरह की भ्रांतियां हैं उनका विशेष स्पष्टीकरण इस सत्र में अपन ने परम भाव प्रकाशक नयचक्र ग्रंथ में निश्चय व्यवहार स्वरूप और विषय वस्तु इस अध्याय के माध्यम से किया है। भूतार्थ और अभूतार्थ, सत्यार्थ है कि असत्यार्थ, और अगर दोनों हैं तो किस अपेक्षा से है, इसकी भी काफ़ी चर्चा हुई। व्यवहार नय ही है, उसका श्रद्धान त्यागने योग्य है, इसका क्या मतलब होता है, ये वास्तव में अपन सबको स्वयं बहुत गहराई से समझना चाहिए। और जिनागम का अध्ययन करते समय इस सूत्र को याद रखना चाहिए। जैसे चरणानुयोग में अणुव्रत महाव्रत की बात आती है कि हमें इस तरह जीवों की रक्षा करना, सत्य बोलना, व्रत आदि पालन करना, तो उस समय ये बात ज्ञान में रहनी चाहिए कि ये निमित्त आदि की अपेक्षा उपचार से कहा गया है, वास्तव में आत्मा इन बाह्य व्रतादि की क्रिया का कर्ता नहीं है। ऐसा ध्यान में रहेगा, ज्ञान में रहेगा तो व्रतादि सच्चे होंगे, नहीं तो जैसा चल रहा है अनादि से मिथ्यात के साथ में अनेक तरह के शुभाशुभ भाव होते हैं तो होते रहेंगे, वो क्रम में जो आता है सो आएगा। हैं <coughs> यहाँ कोई ये भी कह सकता है कि साहब वो, वो भी अगर क्रम में होएगा भेद विज्ञान तो होएगा, नहीं होगा तो नहीं होगा। उसको वो गुरुदेव वाला उत्तर है कि तुझे श्रद्धा हो गई, सर्वज्ञता की श्रद्धा हो गई तो बढ़िया, शाबाश, यही तो चाहिए था, और क्या है। ऐसा गुरुदेव के व्याख्यानों में और बहनश्री के चर्चा में भी अनेक जगह ये बात आती है। बहनश्री ये भाषा ज़्यादा बोलते कि जिसको स्वभाव की सन्मुखता होती है उसकी क्रमबद्ध की धारा पलट जाती, पुरुषार्थ सन्मुख हो जाती, वो यथार्थता की ओर उसकी धारा बढ़ती। और जिसको स्वभाव सन्मुखता, ज्ञायक भाव की रुचि नहीं हो और मात्र बातें करे कि हमें तो कोई बोझा नहीं रखना है, हैं? सचमुच में अगर बोझा नहीं रखना हो तो इससे बढ़िया हो क्या हो सकता है। लेकिन वो निर्भार वाली स्थिति ज्ञायक के अवलंबन से होती है। खैर वो प्रकरण अलग है।
कभी ऐसा भी लगता है कि जैसे ये नयचक्र तो काफ़ी दिनों से चला रहे हैं, नेक्स्ट ईयर अगर अपन मिलेंगे तो क्रमबद्ध पर्याय चलाएंगे देवीलाल जी पूरे पंद्रह दिन हैं। <laughs> तो एक प्रकरण कल ये प्रारंभ हुआ है, पेज नंबर सैंतीस देखिए आप। यहाँ एक प्रश्न संभव है, यदि व्यवहार अभूतार्थ है, असत्यार्थ है, उसे निश्चय के समान मानना भ्रम है, उससे सावधान करने की भी आवश्यकता प्रतीत होती है कि देखो हम कह तो रहे हैं मगर वैसे ही मानना नहीं। सावधान कैसे करते हैं? घी का घड़ा बोलेंगे ज़रूर, लेकिन आप मानना नहीं, आप तो मिट्टी का ही मानना। भले कहना, हम भी कहेंगे आप भी कहोगे, नो प्रॉब्लम। व्यवहार की सबसे बड़ी खूबी यही है कि कहे बिना रहा नहीं जाता <laughs> और मानने में मिथ्यात होता है। <laughs> तो ये प्रश्न प्रतिपाद्य प्रतिपादक संबंध के बारे में है। ऐसा प्रश्न उठा के जिनागम में व्यवहार नय की उपयोगिता क्या है उसकी चर्चा की गई है। और पहले ही जब अपन ने ये विषय शुरू किया था, शायद पहले दिन, तभी ये बात बताई थी कि छठवीं और सातवीं गाथा में आचार्य कुंद कुंद देव ने एकत्व विभक्त आत्मा का स्वरूप बताया और तत्काल उसके बाद आठवीं से बारहवीं गाथा तक व्यवहार नय परमार्थ का प्रतिपादक है। म्लेच्छ को जिस तरह म्लेच्छ भाषा के बिना नहीं समझाया जा सकता, उसी तरह व्यवहार की भाषा के बिना, यानी भेद किए बिना, संयोगों का ज्ञान किए बिना असंयोगी और अभेद तत्व को नहीं बताया जा सकता। तो ये आठवीं, नौवीं, दसवीं तीन गाथाओं में प्रतिपाद्य प्रतिपादक पना है, फिर ग्यारहवीं गाथा में निषेध्य निषेधक पना है और बारहवीं गाथा में सहज भाव से जानने लायक है। इस तरह की बात है। इसमें पंचाध्यायी के आधार से कुछ चर्चा आई है, वो अपन पढ़ते हैं, थोड़ा आपको पंचाध्यायी का भी स्वाद आएगा। मैं मूल गाथाएं नहीं पढ़ूंगा संस्कृत वाली, नीचे उसका अनुवाद लिखा है। इसलिए न्याय बल से यह बात प्राप्त हुई कि व्यवहार नय अभूतार्थ है, और जो केवल उस व्यवहार नय का अनुभव करने वाले हैं वे मिथ्या दृष्टि हैं, इसलिए वे पथ भ्रष्ट हैं। बोलो, अभी बात चल रही थी ना कौन सा रास्ता सेलेक्ट करना है। <laughs> केवल व्यवहार का अनुभव करने वाले हैं माने वे संयोग को ही आत्मा मानने वाले। जो TODARMAL जी के शब्दों में कहा जाए तो प्राप्त पर्याय में ही तन्मय हुए, वो है केवल व्यवहार का अनुभव। वास्तविक तत्व क्या है, अपना स्वरूप क्या है, इसका भान नहीं है। फिर शंका है इसके बाद, यदि व्यवहार नय अभूतार्थ है तो नियम से निश्चय नय ही आदर करने योग्य है, क्योंकि व्यवहार नय अकिंचित कर है, कोई फायदा नहीं है उससे। अतः अपरमार्थ भूत उससे क्या प्रयोजन है? ये तो शंका है। अकेले निश्चय की ही बात होना चाहिए, उसी की चर्चा में भगवान आत्मा है, ज्ञायक है, शुद्ध है, अकर्ता है। कल मैंने आपको बताया था कि वास्तव में देखा जाए तो जो वास्तविक निश्चय नय है, परम शुद्ध निश्चय नय, जो कभी व्यवहार नहीं बनता। बाकी देखो, उपचरित असद्भूत व्यवहार, ये सबसे पहली एक नंबर वाला ख्याल में आए ना, <coughs> ये कभी निश्चय नहीं बनता है। इसके सामने अनुपचरित असद्भूत तो निश्चय बन जाता है। निश्चय से सब जीव अपने आयु से ही जीते हैं, आयु से ही मरते हैं। इस प्रयोग में अनुपचरित असद्भूत को निश्चय बना दिया, क्योंकि इसके द्वारा उपचरित असद्भूत व्यवहार से जो कहा जाता है कि सामने वाला मुझे मार रहा है, बचा रहा है, उसका निषेध करना है। बात समझ में आती है? मैं किसी को मार सकता हूँ, बचा सकता हूँ, ऐसा व्यवहार में भले बोला जावे, लेकिन ये बात निषेध करने लायक ही है, हैं? तो पहला वाला जो व्यवहार है वो कभी निश्चय नहीं बनता, एक नंबर वाला। और लास्ट वाला आठवें नंबर पर जाएं, परम शुद्ध निश्चय नय, वो कभी व्यवहार नहीं बनता। और बीच वाले जो हैं, कितने बचे? चार व्यवहार और चार निश्चय। अब बीच वाले बचे कितने? छः। वे अपने से पहले वाले की अपेक्षा निश्चयत्व को प्राप्त होते हैं, फिर उन्हीं का निषेध होने लगता है तो वे व्यवहार बन जाते हैं। यह है प्रयोग, इसमें सब दिया है, मैं तो आपको केवल नमूना बता रहा हूँ। <coughs> तो अकेले व्यवहार की निश्चय की बात करो, हो ही नहीं सकती। निश्चय ने भाषा में वास्तव में आता ही नहीं है, वो तो अनुभव गम्य चैतन्य तत्व की बात है।
लेकिन जब आप उस व्यवहार को अकिंचित कर कहते हो, अकिंचित कर माने उससे किसी प्रयोजन की सिद्धि नहीं होती ऐसा, तो फिर कहो ही मत। फिर जीव के गुण स्थान, मार्गण स्थान आदि भेद हैं, काय को बताते हो, हैं? बहिरात्मा, अंतरात्मा, परमात्मा ऐसे भेद क्यों करते हो? अरे संसारी और सिद्ध ऐसी दो अवस्थाएं जीव की क्यों बताई जाती? ये सब व्यवहार से ही है ना। समाधान सुनो भाई, ये कहना ठीक नहीं है, क्योंकि किसी विषय में बलपूर्वक विवाद होने पर और संदेह होने पर या वस्तु विचार के समय जो ज्ञान दोनों नयों का आश्रय लेकर प्रवृत्त होता है वो प्रमाण माना जाता है। अब प्रमाण की बात आ गई, और प्रमाण की दृष्टि में निश्चय और व्यवहार दोनों यथा योग्य रीति से स्वीकार किए जाते। आत्मा मनुष्य है ये बात भी जानी जाती है, और आत्मा <coughs> शरीर से भिन्न चैतन्य मात्र है ये बात भी जानी जाती है। ये प्रमाण से यदि हम वस्तु का निर्णय नहीं करें, आज याद, याद किया था दादा ने प्रमाण को, प्रमाणादर्थ संसिद्धि तदा भाषाद विपर्यय। अगर प्रमाण व्यवस्था स्वीकार न की जाए तो अकेला चैतन्य है, चैतन्य है, चैतन्य है, तो वेदांत जैसा एक ब्रह्म है, दूसरा कुछ नहीं है, ऐसे एकांत मिथ्यात्व का प्रसंग आएगा। और ये हम आपको सुना चुके तीन चार दिन पहले गुरुदेव के ग्यारहवीं गाथा के प्रवचन के आधार से। तो वस्तु विचार, वस्तु का यथार्थ निर्णय करना हो तो दोनों नयों का उनकी मर्यादा में जिसका जो स्वरूप है वैसा ज्ञान करना चाहिए। इसलिए प्रसंगवश किन्हीं को व्यवहार नय का आश्रय करना योग्य है। गजब हो गया हैं। देखिए भाषा कितनी सदी हुई है। प्रसंगवश चरणान योग की आचरण शास्त्र का प्रसंग हो, कर्म प्रकृतियों के वर्णन करने का प्रसंग हो, समझ में आया? उस समय व्यवहार नय का आश्रय, आश्रय माने उस शैली में कथन करना और उस पद्धति से वस्तु का ज्ञान करना, इसका नाम आश्रय है। वो भेद विज्ञान में जैसे मैं ज्ञायक हूँ ऐसा आश्रय होता है, उस आश्रय की बात नहीं है, उसकी अपेक्षा तो व्यवहार है ही है। समझ में आती है बात? हाँ। किंतु वह सविकल्प ज्ञान वालों के समान निर्विकल्प ज्ञान वालों के लिए उपयोगी नहीं है। <laughs> सविकल्प ज्ञान, आप मन के निमित्त से तत्व का चिंतन मनन कर रहे हैं। कहाँ गए चक्री जिन जीता, जिन रावण मा, वो क्या है, भरत खंड सारा है, कहाँ गए वे राम और लक्ष्मण जिन रावण मारा, कहाँ गए भाई? तीन लोक के जीव तीन लोक में ही रहे, अलोक में तो चले नहीं गए। और वो राम लक्ष्मण वाली पर्याय वो तो क्षणभंगुर थी ही, इसमें दुखी होने की क्या जरूरत है? ऐसा चिंतन करना ये सविकल्प ज्ञान वाला चिंतन है। बारह भावनाओं का अनित्य भावना, अशरण भावना, एकत्व भावना, ये सब देह के बारे में सोचना, नौ द्वार बहें घिनकारी, असदेह करे किमयारी, ये सब सविकल्प ज्ञान में यानी विकल्प सहित तत्वान्वेषण काल, इसके लिए नयचक्र में गाथा आती तच्चान्वेषण काले, अन्वेषण काल में, मीमांसा के समय, तो व्यवहार नहीं से ही चिंतन करना पड़ेगा। लेकिन एक शुद्ध चैतन्य का अनुभव वाली बात जो दादा इतने दिनों से बताने की कोशिश कर रहे हैं, काय चेष्टा मत करो, कुछ भी बोलो नहीं, सोचो नहीं, एक चिद रस, चैतन्य रस मात्र का वेदन होता है, करता है, ये व्यवहार से कहना पड़ता है। खरेखर तो वो पर्याय अपने स्वकाल में अपनी योग्यता से, अपने पुरुषार्थ से प्रकट होती, अपने सटकारक से। उस समय ये विकल्पों की क्या जरूरत है? सोचो आप, कोई मुनिराज अतीन्द्रिय आनंद में लीन होवे, छठवें सातवें गुण स्थान में और फिर श्रेणी में भी चढ़ जाएं, तो वहाँ इस सविकल्प ज्ञान की जरूरत है कि शरीर अनित्य है, ये पर्याय अनित्य है, अध्रुव है, संसार में जो आया है वो मरेगा, कोई भी जीव कोई किसी को बचा ही नहीं सकता है। ये जो, ये जो भावना है, मरती बिरिया जीव को कोई न राखन हार, अशरण भावना, ये सविकल्प ज्ञान में चलेगी कि निर्विकल्प अनुभूति में भी यही चलेगी? मैं चैतन्य हूँ, कोई मुझे बचा नहीं सकता। <laughs> है ना? हाँ, बस ऐसा बड़ा आनंददायक प्रकरण है ये वास्तव में। यानी तो पढ़ा ये नयचक्र पढ़ा है? अब अब की बार मिले तो बताना कि हाँ दस पेज पंद्रह एक अध्याय पढ़ लिया है। <laughs> अपने अभीष्ट की सिद्धि एक ही नय से क्यों नहीं हो जाती? बढ़िया प्रश्नोत्तर है ये, अपन तो सोच भी नहीं सकते कि ऐसे प्रश्न खड़े होना चाहिए <coughs> जो पंचाध्यायीकार ने या अन्य ग्रंथकारों ने उठाए हैं। जब अनुभव में एक निश्चय नहीं कि विषय वस्तु ही आना है तो एक नय से ही काम चल जाएगा, दो नयों की क्या जरूरत है? लिखा है देखो, अपने अभीष्ट की सिद्धि एक ही नय से क्यों नहीं हो जाती? क्योंकि विवाद का परिहार और वस्तु का विचार निश्चय नय से हो जाएगा। व्यवहार नय के मानने की क्या आवश्यकता है? कितने बढ़िया प्रश्न है।
मनुष्य पर्याय है, चौदह गुण स्थान है, ये मानने की जरूरत ही क्या है, हैं? अरे एक तो मैं आत्मा हूँ और आत्मा में लीन हो गया, बात खत्म हो गई। <coughs> समाधान सुनो, ऐसा नहीं है। कैसा नहीं है कि व्यवहार नय मानने की कोई आवश्यकता नहीं है, ऐसा नहीं है, हैं? क्योंकि दोनों नयों में भेद है। क्या भेद है भाई? अच्छा, दोनों नयों में कोई समानता वाला एलिमेंट्स है, तत्व? दोनों नए समान हैं, निश्चय और व्यवहार, ऐसी कोई चीज है उनमें जो दोनों को समान बताती हो? एक पांच सेकंड सोच लो। क्यों भाई नेमीचंद जी? दोनों सम्यक श्रुत ज्ञान के अंश हैं, सम्यक ज्ञानी के ही होते हैं ना निश्चय व्यवहार दोनों। तो सम्यक पना और श्रुत ज्ञान पना, श्रुत ज्ञानावरण कर्म के क्षयोपशम से, और साथ में दर्शन मोह के उपशम क्षय क्षयोपशम भी होना चाहिए। नहीं दर्शन मोह का उदय रहेगा तो वो श्रुत ज्ञान कुश्रुत ज्ञान कहलाएगा, कुमति ज्ञान, कुश्रुत ज्ञान, कुअवधि ज्ञान, मिथ्यात्व के साथ में। तो दर्शन मोहिनी का उपशम क्षय या क्षयोपशम कुछ भी होना चाहिए, और श्रुत ज्ञानावरण के क्षयोपशम में ये श्रुत ज्ञान प्रकट होता है। ये भी व्यवहार का कथन है वैसे, है होता तो अपनी योग्यता से है। तो दोनों सम्यक हैं, दोनों श्रुत ज्ञान हैं, दोनों ज्ञाता के अभिप्राय हैं, दोनों वस्तु के एक अंश को ग्रहण करते हैं, भले जुदे जुदे अंशों को, एक ही पे दोनों लगे रहते हैं ऐसा नहीं है। और सबसे बड़ी शर्त जो है अनिराकृत प्रतिपक्षो, प्रतिपक्ष का निराकरण कोई नहीं नहीं करता। एक बात और आप लोगों को दिमाग में उठनी चाहिए थी कि जब हमने पहले पहले परिभाषा बताई कि अनिराकृत प्रतिपक्षो बताई थी, कौन से ग्रंथ के आधार से लिखी तो इसमें थी, हाँ जी, परीक्षा मुख नहीं, प्रमेय कमल मार्तंड, प्रमेय कमल मार्तंड में एक सूत्र आया है, अनिराकृत प्रतिपक्षो वस्तु अंश ग्राही ज्ञातुर अभिप्रायो नया। यानी जो अपोजिट साइड है, दूसरी साइड है, उसका निषेध नहीं करना। और जब आप निश्चय नय की परिभाषा बताते हो तो व्यवहार नय का निषेध करता है कि ऐसा है नहीं, तो ये निराकृत नहीं हो गया।
थोड़ी बहुत प्रश्न समझ में आया? निश्चय नय व्यवहार नय का निषेध करता है तो वो प्रतिपक्ष का निराकरण नहीं करे, नहीं तो एकांत हो जाएगा। ये बात कहाँ रही? उसने तो कर दिया ना निषेध, उसका काम ही है निषेध करना। निश्चय नय की परिभाषा ही है कि व्यवहार ने कहे कि जीव और देह एक है, निश्चय ने कहे नहीं है, तो जो निषेध नहीं हो गया तो फिर उन दो बातों का समन्वय कैसे बैठेगा, इनका मेल कैसे बैठेगा? ये प्रश्न खड़ा होना चाहिए। नहीं हुआ तो अब सोचो। <laughs> है, देखो इसका समाधान, जो दूसरे पक्ष का निषेध नहीं करने की बात है, सर्वथा निषेध नहीं करना, तो वो अनिराकृत प्रतिपक्षों वाली शर्त पूरी हो जाती है। यहाँ पर अपेक्षा से निषेध करना, व्यवहार नय का जो निषेध किया जाता है वो निश्चय नय की अपेक्षा, यानी जब हम निश्चय नय की विषय वस्तु को, देह से भिन्न आत्मा को ख्याल में रखते हैं, मुख्य करते हैं, तब व्यवहार नय का यानी मनुष्य है, देव है, नारकी है, इसका निषेध होता है। थोड़ी बहुत समझ में आई बात? सर्वथा निषेध करने का निषेध है। क्या बोला? सर्वथा निषेध करने की मनाही है, अपेक्षा से निषेध नहीं किया जाता, वो तो करना ही पड़ेगा, अन्यथा अपेक्षा लगा के भी निषेध नहीं करें तो फिर निश्चय नहीं की वस्तु खड़ी कैसे होगी? आत्मा मनुष्य नहीं है ये कहे बिना आत्मा चैतन्य है, ये बात गले कैसे उतरेगी? तो सर्वथा निषेध करना अलग बात है, और एक पारमार्थिक दृष्टि से परमार्थ की अपेक्षा तो निषेध करना ये व्यवहार नय का स्वरूप ही है। जैसे वो बताया कि वो बोर्ड में लिखा है अहमदाबाद, देखते ही से अपनी को कितनी चीज़ें अपने ज्ञान में एक्टिव होता है, कितने पॉइंट पे। चौराहे पे बोर्ड लगा है अहमदाबाद 250 किलोमीटर है। अब आपको अहमदाबाद किस दिशा में है, कितनी दूर है, ये भी ज्ञान आ जाता है। उसी समय ये बोर्ड तो अहमदाबाद नहीं है, तो अहमदाबाद का रास्ता दिखा रहा है, और अपन उस रास्ते पे चल पड़ते। तो बोर्ड का निषेध हो गया कि नहीं? बोर्ड का निषेध करने का क्या मतलब है? तो उसे <coughs> उखाड़ फेंकना।
बोर्ड का निषेध करने के लिए वहाँ निकलवा दो वहाँ से। ये निषेध करना होता है, ये तो मूर्खता है, ये तो हिंसा है। समझ में आया ना? देखो बोर्ड का लाभ ले लेना कि तीन रास्ते वो अहमदाबाद के नहीं हैं, ये वाला रास्ता अहमदाबाद का है। समझ में आया ना? और फिर वहीं खड़े नहीं रह जाना, आगे चलना, यही बोर्ड का निषेध करना है कि देखते ही रहें, देखते ही रहें, कैमरे में फोटो ले ले और ऐसे ही देखते रहें। क्या क्या करें निषेध? ये निषेध शब्द सुन के जगत घबरा जाता है, भ्रांति में पड़। अब आया देखो निषेध करने लगे, देखो व्यवहार का निषेध करने लगे, ऐसा लगता है कि जैसे कोई महापाप कर रहे हो, हैं? अरे उसका निषेध किए बिना पर, अरे दवाई की शीशी खोले बिना या पैकिंग को तोड़े बिना, जो आगे इसमें और उदाहरण है बादाम की मिगी, वो छिलके वाला बादाम, तो छिलका तोड़े बिना आपको असली बादाम कैसे मिलेगा? आएगा तो वो छिलके के भीतर, लेकिन हमें तो छिलका तोड़ना ही पड़ेगा ना जब उसका यूज़ करना हो। ऐसे दुनिया का रिवाज है, हर चीज़ पैकिंग में आती है, और जब यूज़ करने का टाइम आता है तो बड़ी निर्ममता से पैकिंग का कागज़ खोल के और वो डस्टबिन में डाल देते। पहले पहले के ज़माने में सड़क पे फेंक देते थे, लेकिन अब मोदी जी ने थोड़ा जनता को ट्रेंड करना चालू किया है। आशा है पाँच साल में और पूरा ट्रेंड कर देंगे। <laughs> कितना सुंदर प्रकरण है भाई। दोनों नयों में भेद है, यानी दोनों नयों के विषय वस्तु में भेद है। जो नए पना है, नयत्व, नए की परिभाषा, आप देखिए नए कितने होते हैं, हैं? इसमें आया शुरू में दो होते हैं, सात होते हैं, समझ में आया ना, और सैतालीस होते हैं, संख्यात होते हैं, असंख्यात, अनंत। जितने वचन विकल्प हैं उतने नए हैं, जितने वस्तु में अनंत गुण अनंत धर्म है उतने नए हैं। कोई भी एक को मुख्य करेंगे वो नए बन जाएगा। नए का काम मुख्य गुण करना है, या ज्ञान में जो मुख्य गुण करने की नेचर है श्रुत ज्ञान में, उसको ही नए कहते हैं। समझ में आया ना? तो नयत्व, नएपना आपको उपचरित असद्भूत व्यवहार में भी नए की परिभाषा अप्लाई होगी और अनुपचरित सद्भूत व्यवहार में भी होगी। अशुद्ध निश्चय नय में, एक देश शुद्ध निश्चय नय में, साक्षात शुद्ध नय में और परम शुद्ध निश्चय नय में। पूर जहाँ जहाँ द्रव्यार्थिक के दस भेद हैं, पर्यायार्थिक के छह भेद हैं, लेकिन नए की जो परिभाषा उन्होंने बनाई, अनिराकृत प्रतिपक्षो वस्तु अंशग्राही ज्ञातुर अभिप्रायो नय, वो सब में लागू पड़ेगा, नहीं तो उसका नयपना खंडित हो जाएगा ना।
यूं समझ लो ना, ये सामान्य परिभाषा किसी नए विशेष की नहीं है, सामान्य परिभाषा। जैसे मनुष्य का सामान्य स्वरूप, दो हाथ होते, दो पैर होते हैं, खड़ खड़गासन वाला होता है, पशु तिरछे होते हैं, मनुष्य सीधा होता है, पांच इंद्रियों वाला होता है, मन वाला होता है, मननशील होता है। तो ये तो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, किसी भी देश का हो, किसी भी उम्र वाला होवे, मनुष्य तो सब मनुष्य हैं। एक एक दिन का बालक वो मनुष्य है कि नहीं? और पूरा है कि अधूरा है? एक घंटे का बालक, एक घंटे पहले जिसका जन्म हुआ है, उसमें मनुष्य गति नाम कर्म पूरा उदय में है कि थोड़ा बाकी है अभी? तो ये मनुष्यत्व सामान्य वो सारे मनुष्यों में लागू होगा। ऐसे नयत्व सामान्य वो सारे नयों में अप्लाई करना सीखना चाहिए भाई। तो ये प्रमाण के द्वारा निर्णय होता है। और देखो, वास्तव में निश्चय नय अनिर्वचनीय है। बहुत सुंदर प्रकरण है, अनिर्वचनीय मतलब निश्चय नय वाणी में आ ही नहीं सकता है, जो असली निश्चय है। समझ में आया ना? जो थोड़ी देर बाद व्यवहार बन जाएगा और किसी नीचे वाले नए की अपेक्षा वो निश्चय है, वो तो वाणी में आएगा। जैसे मैंने बताया ना, आत्मा ज्ञायक स्वरूप है, चेतन लक्षण वाला है, तो ये निश्चय का कथन है कि व्यवहार का। <coughs> पर का निषेध करना है रागादि भाव का, तो ये निश्चय हो गया। लेकिन इसमें भी गुण गुणी का भेद उत्पन्न किया तो व्यवहार बन गया। यानी कौन सा निश्चय भाषा में उतर सकता है, सोचने की बात है जरा गंभीरता से। ऐसा कौन सा निश्चय, क्यों निश्चय नहीं का कथन होता नहीं है क्या? देह और जीव दोनों भिन्न भिन्न हैं, ये तो कथन निश्चय का है ना। तो वाणी में तो आ गया कि देह भिन्न है और आत्मा भिन्न है, समझ में आया ना है? लेकिन जब आप उसका अनुभव करोगे निर्विकल्प ज्ञान में, तो वो अनुभव में जो विषय आता है वो वाणी में नहीं आता। वास्तव में देह से के साथ में है, ये भी नए का कथन है, और देह से भिन्न है ये भी देह सापेक्ष कथन है। निश्चय नय का विषय तो निरपेक्ष होता है, ये देह की अपेक्षा आत्मा का वर्णन। देखो, जिन लोगों को मार्गणा स्थान का अभ्यास है थोड़ा, कितनी होती? चौदह। एक सम्यक्त मार्गणा है, कितनी, कितने भेद हैं?
आप जानते हैं मिथ्यात्व को भी हमारे जो बैठे स्पेशलिस्ट, इनने तो बहुत सारे वो बनाए हैं चित्र वगैरह, वो कंप्यूटर पे क्या बोलते हैं उसको, पीपीटी वगैरह सब जगह भेजे भी हैं हमारे प्रकाश जी छावड़ा हैं। सम्यक्त मार्गणा का वर्णन करेंगे और मिथ्यात्व को भी उसमें शामिल करेंगे। संयम मार्गणा में असंयम का भी नाम रखा, ये क्या तुक है? अरे वो विरोधी दल <laughs> जो अपना विरोध करता है, जिसका जीवन ही सम्यक्त के विरोध में बात करना है, जिसका स्वरूप वो ही है, किसका? मिथ्यात्व का। तो जब हम सम्यक्त मार्गणा की एक मीटिंग बुलाएं, सम्यक्त के बारे में विचार करें, तो मिथ्यात्व का भी नाम रखा। देखो आचार्य कितने दरिया दिल हैं, विरोधी दल के नेता को भी शपथ ग्रहण में आमंत्रण देते हैं। <laughs> समझ में आया ना, कितने उदार हृदय वाले हैं। अच्छा, ऐसा क्यों किया कीर्ति भाई? क्यों हमें वहाँ सम्यक्त और मिथ्यात्व का विचार मतलब अलग-अलग नहीं करना है। सम्यक दर्शन के बारे में जीव की कितनी परिणतियाँ होती हैं, तो सम्यक है तो है वाले ग्रुप में जाएगा, नहीं है तो नहीं है वाले ग्रुप में जाएगा। ये जनगणना होती है ना, तो जैसे गवर्नमेंट को और 2022 तक हर एक आदमी के पास घर होना चाहिए, लेकिन उसका डाटाबेस भी तो होने चाहिए, कितने आंकड़े कितने बनाने हैं, कहाँ बनने हैं, क्या होना है। तो वो जनगणना में पूछेंगे आपके पास खुद का घर है कि नहीं, कि आप बेटे के घर में रहते हो। तो घर है ये भी घर मार्गणा, और घर नहीं है ये भी घर मार्गणा। ग्रेजुएट कितने हैं इस देश में और नॉन ग्रेजुएट कितने हैं, मान लो ये आंकड़ा निकालना होवे, जैसे वो बार बार कहते हैं ना, इस देश की पैंसठ परसेंट आबादी 35 वर्ष के लगभग की है, तो आपकी उम्र कितनी है? तो घर है, ये घर संबंधी डाटा इकट्ठा करेंगे तो है और नहीं दोनों रखना पड़ेंगे। <coughs> संयम है कि नहीं है? तो संयम के बारे में विचार हो रहा है, तो जे नहीं है तो नहीं में जाएगा, और संयमा संयम है तो उसमें जाएगा, देश संयम है तो उसमें जाएगा, सकल संयम है तो उसमें जाए। संयम के जितने भेद हैं, तो नहीं होना भी वो भी संयम के स्टडी में वो भी शामिल होएगा। बात समझ में आई? उसी तरह से हैं <coughs> निश्चय नहीं अनिर्वचनीय है, वहाँ कोई विकल्प खड़ा नहीं होता। इसलिए तीर्थ की स्थापना करने के लिए, वाह, वो कहते हैं ना व्यवहार को छोड़ देंगे तो तीर्थ का लोप हो जाएगा। ये वाला तीर्थ, तीर्थ की स्थापना करने के लिए यानी तत्व का प्रतिपादन करने के लिए वाब दुख व्यवहार नय का होना श्रेयस्कर है। ये व्यवहार नय की उपयोगिता बता रहे हैं। नीचे लिखा है वाव दुख माने बातूनी, बकवादी, अच्छा बोलने वाला, वक्ता, मुखर। त्वद भक्तिरेव मुखरी कुरुते बलान माम। ये वावदुक क्या करें हैं? अल्पश्रुतम श्रुतवताम परिहास धाम त्वद भक्तिरेव मुखरी कुरुते बलान माम। हे प्रभु, मेरे में इतनी बुद्धि नहीं है, आप जैसे महान लोगों की मैं स्तुति में दो शब्द बोल सकूं, ये मेरी लघुता है वास्तव में, लेकिन ये मेरा दुस्साहस ही समझो। तो मान लो भगवान ने पूछा कि जब तुम्हें अक्कल नहीं तो काय को स्तुति करने चले हो? मैं क्या करूं, मजबूर हूं। आपकी भक्ति ही मुझे बलात् जबरदस्ती मुखर बना रही है। मुखर माने मुख से कुछ बोलने के लिए या हाथ से कुछ स्तुति लिखने के लिए प्रेरित कर रही। ये बावदूक, वक्ता, ये ये सब व्यवहार नहीं के विशेषण। निश्चय नहीं मौन और व्यवहार नहीं बोलने वाला। या आप देखो बड़े बड़े जो अच्छे राजनीतिक दल होते, समझदार लोगों वाले, तो जो मेन आदमी है वो कभी ऐसा, चाहे जब टीवी पे आ जाए और बहस करने लगे, ऐसा नहीं होता। वो एक बावदूक नक्की कर लेते कि हमारी तरफ से, इस पार्टी की तरफ से तुम जाया करना बहस करने। हाँ, सारी चर्चा व्यवहार नय के माध्यम से होती है। सुनो, यद्यपि यहाँ व्यवहार नय को वावदूक जैसे शब्द द्वारा प्रतिपादक माना है, तथापि उसकी उपयोगिता स्वीकार की गई है। यानी वावदूक कहा है, बोलने वाला कहा है, तो बोलने वाला भी आदमी चाहिए कि नहीं चाहिए? आत्मा कैसा है, भले वो भेद करके कहे, लेकिन कुछ तो अगर देखो व्यवहार नय की व्यवस्था न होती तो केवली की दिव्य ध्वनि का भी कोई मतलब नहीं रहता। जो लोग थोड़ा पूज्य गुरुदेव के प्रवचनों को गहराई से सुनते हैं, मामा जी ध्यान देना, तो गुरुदेव धवला जी की एक बात को कोट करते हैं, क्या कि केवली भगवान श्रुत ज्ञान से बोलते।
ज्ञान केवल ज्ञान है और वाणी श्रुत ज्ञानात्मक है। दिव्य ध्वनि क्या है? द्रव्य श्रुत है कि नहीं? ओंकारमयी ध्वनि वो द्रव्य श्रुत है। गणधर देव जो द्वादशांग की रचना करते हैं उस ओंकारमयी ध्वनि में से ही करते, और भगवान की वाणी स्यादवादमयी कही जाती। तो भगवान तो वाक्य तो बोलते ही नहीं है, ओंकार के अलावा और उनकी वाणी में कुछ आते ही नहीं है, तो स्यादवाद कहाँ से आ गया? स्यादवादमयी तेरी वाणी सब नए के झरने झरते हैं। प्रश्न समझ में आया? ओंकारमयी ध्वनि में स्यादवाद कैसे आया? स्यादवाद तो जब बोलोगे कथनचित नित्य है, कथनचित अनित्य है। और समंत भद्राचार्य की शैली से देखा जाए तो स्यात शब्द नहीं बोलो, हर चीज में स्यात नहीं लगाई जाती है। नींबू स्यात मीठा है, स्यात गोल है, स्यात खट्टा है, स्यात ऐसे जो कुछ भी होवे है, तो स्यात लगा लगा के बोला थोड़ी जाता है, वो तो अंडरस्टूड होता है। समंत भद्राचार्य कहते हैं कि जो Jain शासन को मानने वाले हैं, स्यादवादी हैं, उनके वाणी में बिना कहे ही उन्होंने स्यात लगाया है, ऐसा समझ लेना चाहिए। तो जैनी है तो उससे रात्रि को पूछने की जरूरत ही नहीं है कि आप भोजन करोगे क्या। अब प्रश्न आया, प्रकरण आ गया है तो आपको एक वो चुटकुला या क्या मैंने एक व्हाट्सएप पे देखा था कभी, वो एक श्रीमान जी प्लेन में कहीं जा रहे थे, उनने Jain फूड का ऑर्डर दिया। आजकल Jain फूड का सब जगह चलन हो गया ना, Jain फूड, बस कांदा बटाटा यूज़ नहीं करना, इसका नाम Jain फूड। अब पानी छानने वानने का मत सोचना उधर है। तो शाम के नौ बजे तो उनने बोला उसको कि हमने तो Jain फूड लिखाया है। तो वो जो जो होते हैं ना, जो सर्व करने वाले रिसेप्शन, जो क्या बोलते, एयर होस्टेस, अच्छा अच्छा, हम भूल गए। <laughs> तो उसने बोला कि सर आपने Jain फूड लिखाया है और Jain लोग तो रात में खाते ही नहीं है, तो हम नौ बजे रात को आपको Jain फूड दे कैसे सकते हैं? एक तरफ Jain फूड मांगना, दूसरी तरफ रात्रि में मांगना। जैनी अगर नाम लिखा है या Jain समाज के किसी कुल गोत्र का नाम लिखा है तो अंडरस्टूड है, उससे पूछना ही नहीं। पानी की तो पूछ लेना।
ऐसे वाणी में कोई चीज कही गई तो स्यादवादी है तो आप समझ लो उसने स्याद शब्द बोला है, अनुक्त होने पर भी उक्त समझ लेना। तो भगवान ने की वाणी में स्यादवाद कहाँ से आया? जो स्यादवाद की गंगा बही है ना, वो दिव्य ध्वनि की गंगोत्री में से निकली है। जो द्वादशांग की रचना हुई है वो दिव्य दिव्य ध्वनि में से हुई है। गणधर देव गणधर गूंथे बारह सुवंग, सो स्यादवाद नय सप्त भंग, उसमें गर्भित है, वो बीज उसमें पड़ा हुआ है। इसलिए ओंकार ध्वनि श्रुत ज्ञानात्मक है, और जिनके आत्मा के निमित्त से वो खिरती है वचन योग से, वो केवली केवल ज्ञानात्मक है। ऐसा उसमें बहुत गुरुदेव कई दफे इस बात को कहते, केवल ज्ञानी भगवान आत्मा भी उनकी वाणी श्रुत रूप है। समझ में आया ना? और श्रुत का एक अर्थ कर्णेंद्री का विषय भी होता है। श्रुत ज्ञान का एक अर्थ जो है वो कानों से सुनी जाती है तो वो श्रुत हो गई है। <coughs> तो वो व्यवहार नय प्रतिपादक है, ये वे ये उसका उपयोग है, काम का है। आचार्य कल Pandit Todarmal जी ने मार्ग प्रकाशक में इसी प्रकार का प्रश्न उठाकर उत्तर समय सार ग्रंथ का आधार लेकर दी, दिया है और स्वयं ने भी बहुत अच्छा स्पष्टीकरण किया है। वो अंश भी इसमें देने वाले हैं। फिर प्रश्न है, यदि व्यवहार नय असत्यार्थ है तो उसका उपदेश जिन मार्ग में क्यों दिया? ये TODARMAL जी ने उठाया। एक निश्चय नय का ही निरूपण करना था। अब देखो TODARMAL जी की खूबी देखो, शायद पूरे मोक्षमार्ग प्रकाशक में एक दुर्लभ स्थल है जहां उनने किसी प्रश्न को उठाया और खुद जवाब नहीं दिया, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में ले गए उसको, तू तो चल कुंद कुंदाचार्य से ही पूछ ले, मेरी मानेगा कि नहीं मानेगा मुझे भरोसा नहीं है। यानी वो इस प्रश्न को इतना ज़्यादा गंभीर और मार्मिक समझते हैं कि अपनी शैली और अपनी भाषा में जवाब बाद में देंगे, पहले उसका आधार जो है आगमाधार उसको पहले रखा उन्होंने। ऐसा ही तर्क समय सार में किया है कि व्यवहार ने हे है असत्यार्थ है तो जिन मार्ग में उसका उपदेश क्यों दिया, ऐसा ही तर्क समय सार में किया गया है। और देखो व्यवहार नए परमार्थ का प्रतिपादक है, ये बात तो आठवीं गाथा में आई। सातवीं गाथा में ही व्यवहार नय से आत्मा का वर्णन कर दिया और उसका निषेध भी कर दिया।
एक ही गाथा में व्यवहारेण सदी राणस्य दंशनम चारित्रम च, है ना। व्यवहार नय कहता है आत्मा में ज्ञान है, दर्शन है, चारित्र है। निश्चय से देखा जाए तो न ज्ञान है न दर्शन है, चारित्र है। यानी निषेध निषेधक का जो संबंध है वो तो सातवीं गाथा में ही खड़ा हो गया। तभी अमृतचंद्राचार्य को ये मौका मिला टीका में कि यदि ऐसा है तो व्यवहार नय का कथन क्यों किया जाता है, जो भी शब्द हो टीका के। तो आठवीं गाथा आ गई है। ये बात तो जो समय सार का प्रवचन करते हैं लोग बाग प्राय वो कहते ही हैं कि उत्तर जो है मूल ग्रंथ तो 2000 वर्ष पहले लिखा गया, अब ये गाथा क्यों आई? शिष्य को ऐसा कौन सा प्रश्न उठा होगा जिसके लिए आचार्य ने ये गाथा लिखी? ये बात 1000 वर्ष बाद अमृतचंद्र आचार्य ने, यानी उन्होंने उसको प्रश्नोत्तर शैली में उस फॉर्मेट में समय सार को कन्वर्ट किया टीका के रूप में। बात समझ में आ रही ना? तो इसको हम लोग इस शैली में बोलते हैं, उत्तर दिए गए 2000 वर्ष पहले और प्रश्न पूछे गए 1000 वर्ष पहले, यानी उस उत्तर के 1000 वर्ष बाद में हैं। ए, तो ये देखो, जहणवि सक्क मणज्जो, ये आठवीं गाथा है। अणज्ज भासम विणादु गाहेदुम तह व्यवहारेण विणा परमुत्थुपदेशण मसक्कम। जिस प्रकार अनार्य यानी म्लेच्छ को म्लेच्छ भाषा बिना अर्थ ग्रहण कराने में कोई समर्थ नहीं। इस गाथा का आप प्रवचन सुनेंगे गुरुदेव का तो वो ऐसा बोलते, कुंद कुंदाचार्य के जमाने में अनार्य लोग थे। जब रवि सक्कम अणज्जो, अणज्जो अनार्यों को, फिर धीरे धीरे अमृतचंद्र आचार्य के जमाने में भी म्लेच्छ बन गए। <laughs> अब अनार्य में और म्लेच्छ में क्या अंतर है, इस मीमांसा में जाने की कोई ज़रूरत नहीं। सीधी बात यह है कि वो जो शुद्ध संस्कृत भाषा है वो नहीं जानते, समझ में आया ना, प्राकृत भाषा नहीं जानते। ये तो भाषा को लेके उदाहरण बनाया गया है, हैं कि देखो ऐसा है, अब जो हिंदी नहीं जानता उसे हिंदी में समझाना पड़ेगा, जो गुजराती जानता है हिंदी नहीं जानता उसको गुजराती में समझाना पड़ेगा, जो हिंदी जानता उसको हिंदी में समझाना पड़ेगा। जो अभेद का अनुभव नहीं करता है उसे भेद के द्वारा अभेद को बताना पड़ता है। प्रयोजन ये है, वस्तु अखंड, और वस्तु में और मजेदार बात, भेद और अभेद दोनों धर्म समान हैसियत से रहते।
क्या भेद और अभेद कथनचित, मैंने उसमें जिनवाणी स्तुति में नित्य अनित्य अरु एक अनेक, वस्तु कथनचित भेद अभेद, अनेकांत रूपा बखानी, अमर तेरी जग में कहानी। भेद अभेद भी रखा, नित्य अनित्य भी रखा। तो जैसे अभेद एक धर्म है, स्वभाव है अनंत धर्मों में, ऐसे भेद भी एक धर्म है। लेकिन अनुभूति के प्रयोजन से निचली भूमिका वाले भेद पर नजर डालेंगे तो राग उत्पन्न हुए बिना नहीं रहेगा। इसलिए भेद को गौण करके व्यवहार में डाल दिए और अभेद को मुख्य करके निश्चय में डाल दिए। ये अध्यात्म की शैली है। आगम शैली में तो जैसा भेद नहीं है वैसे ही अभेद नहीं है, कोई फर्क नहीं है उसमें। अनंत धर्म है तो एक धर्म वो है, एक धर्म वो है। जैसा नित्य है वैसा ही अनित्य है। अनित्य भी, अनित्यता भी वस्तु का त्रिकाली स्वभाव है। दादा तो बद-, नहीं बदलना हो बदलना है। तो ये व्यवहार के बिना परमार्थ का उपदेश अशक्य है। और उसकी टीका में लिखा है व्यवहार नयो नानुसर्तव्य। मैं इस बात को पूरी करके अभी यहीं रुकूंगा, फिर अगला प्रकरण में बाद में लूँगा कल। उसमें ये आया है कि जैसे कोई व्यक्ति था, वो ब्राह्मण की भाषा नहीं समझता था, अनार्य व्यक्ति था, तो ब्राह्मण ने स्वस्ति बोला, उसको समझ में नहीं आया स्वस्ति का क्या मतलब है, समझ में आया ना? तो वो ऐसे आंखें फाड़ फाड़ के देख रहा है, मेंढे की भांति आंखें फाड़ के, ऐसे लिखा है सब उसमें आठवीं गाथा की टीका में। तो कोई दूसरा व्यक्ति जो दोनों भाषाओं को जानने वाला था, उसने कहा तेरे लिए तो आशीर्वाद दे रहे हैं, तेरा अविनाशी कल्याण हो, विजयी भव, ऐसा कह रहे हैं। तो मेरे लिए जो मेरा इनसे कोई परिचय नहीं और मेरे जैसे व्यक्ति के लिए इतनी ऊंची बात सोचते हैं, तो उसकी आंखों में चलो छल आंसू की धारा बहने लगा। अरे वाह, आनंद ऐसा है, हैं? तो उसके निष्कर्ष में उन्होंने निकाला, ये लिखा है कि समझाने के लिए व्यवहार नय का प्रयोग करे। ब्राह्मण म्लेच्छ को समझाने के लिए म्लेच्छ भाषा का प्रयोग करे, लेकिन स्वयं म्लेच्छ नहीं हो जावे। इसी तरह से हम व्यवहार नय की संयोगी या भेद वाली भाषा का प्रयोग करें, लेकिन स्वयं व्यवहार को उपादेय नहीं मान लें। व्यवहार नयो नानु सर्तव्य। ये अंग्रेजी भाषा के मामले में भी यही हुआ।
कि अंग्रेजी भाषा सीखने का निषेध नहीं है, अंग्रेजी कल्चर अपनाने का निषेध है। तो अपने देश के लायक नहीं है वो, लेकिन अपन बड़े चतुर हैं, भाषा नहीं सीखते, कल्चर अपना लिया है। फिर इसमें यह प्रश्न है कि व्यवहार के बिना निश्चय का उपदेश कैसे नहीं होता और व्यवहार अंगीकार कैसे नहीं करना। ये दो तीन पेज में ये प्रकरण।